हेलो हाई गाईज विलकम बैक टुए अटाय तो कैसे है फ्रेंट्स आप सब तो सब ठीक टाक तो चलिए फ्रेंट्स आज हम दो टॉइस का अन्बॉक्स कर लते हैं फ्रेंट्स यह दो रो टॉइगन जो है बॉल बुलिट के है सबसे पहले यह एक AR राइफल है तो फ्रेंट् यह बहुत ज्यादा डामेज करती है दूसरी वाली यह स्नाइपर है यह इसी तरह बॉक्स में आ गई है इसका कोई सब्रेट सा बॉक्स नहीं था तो चलिए आज हम इनको अन्बॉक्स कर लेते हैं इससे पहले फ्रेंट्स अगर मेरे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब क बॉक्स वाली नहीं चाहिएबॉक्स वाली जा तो यह उन्दम जबादल स्नाइपर है इसको हम ऑपन कर लाते है इसको मैं आ ओपन कर लिया है अब इस में से सारे इसके अटाचमेंट्स निकालते है दूरब इसके साब आप देखिये आपको क्या क्या आ जाते हैं को यह देखिये बडिया से स्नाइपर आया त transfya एक यह अपको भूत की लग रहे है यहां पर इसकी काफी बडिया है और यह विजे बहुत ही बड़े दिख रही है M24 दिख रही है इसका बॉल्ट आक्षिन देखे यहां पर है बॉल्ट बॉलेट्स वाइबर्स की बात यह अलग होती है और इसके साथ एक स्कोप आ गया है इसमें देखे आपको स्कोप में कुछ भी ग्लास नहीं दिया गया है सिर्फ यह देखिए इस सारा से अपस लेजर सी यह भी कर सकते हैं पर लेजर के इम फ्रेंट्स आपको पता यह अक्यूरेट नहीं होता है और फिर भी action के लिए दिया गया है, इसके सारे attachments लगा लेते हैं और strand भी दिया गया है, strand यहाँ पर लगता है strand लगाने की जरूद तो नहीं है और इसके attachments और कहा है, इसके साथ और एक जो है इसका nozzle होता है, वो box में ही है लगता शायद, बाहर निकालते है हम इसके नौजल को यहाँ पर लगा लिते हैं यह जरदल नौजल नहोंता है बैरेल है इसका यह लग गया अभी हम इसके उपर यहाँ पर नौजल आ जाता है नौजल देखे पुरा सिल्वर कलर का है अभी यह देखे कितनी बड़ी हो गई है यह यह देखिए वाप रहोब यह तो यह बड़ी हो गई है इसका रेंज देखना होगा कितनी दूर तक जाएगी है यह सारे अटाश्मिंस में लगा लिए है अब इसकी मैगजिन देख लिए फ्रेंट साफ की मैगजिन देखिए इस तरह से आती है बिलकुल रेक्टेंगलर इसमें है इसमें हम बूलेट दाल देते हैं अचले बूलेट जालने करते हैं आपको लगाते नहुगा इसका देखिए फ्रेंट्स यह जो मैगजिन के रिलोडिंग है इस तरह से आपको नीचे करने होगी ताकि जो है इसमें से बूलेट आकर यहां पर लग जाए तब यह यह लिखेंगे तक यह देखिए बुलेट लागा है इसमें से कि अभी आप जो है मैगजिन सीदे से लेकर इसमें लगा दे बस लग गई है अभी देखिए क्या वेडिया दिख रही है ओसम यार इसका हम पायर टेस्ट करेंगे इससे पहले हम इसका भी अन्बॉक्स कर लेते हैं यह एर राइफल का यह गंगना मुझे पताने पर इसके उपर तो सब मेशिन गंग बलकर दिया गया है वाव और देखिए हैं ख्या बढ़ी है दीख रही है इसके सब देखिए है एक यह देखिए होलोग्राफिक साइट्ट भी दिया गाया है और इसमें ग्लास नहीं है इसमें भी हमें लेजर रिमिंग दिख गई है वाव और इसके साथ कुछ हमें बॉल गुलेट्स भी दिये गए है निकालते हैं इसे बाहर अच्छा सब्मेशिन गण यह सी है यह दिए सम्जी यह चूटी है कॉम्पैक्ट है अब इसका रिलोडिंग यहां से लगता है वाव आईट है यहनी इसका रेंज भी बहुत बढ़ यहाँ आई यहाँ पर लगा लेते हैं के लग गया यहां आप कि साओ लगता है रहा enclosure है यह दिया वड default कर बता कि तरह ग्रीफशन थें थ alors स्कोप लगने के बाद में इस तरह से दिखती है यह बढ़ यह दिख रही है जो विदाउट स्कोप भी मुझे बहुत अच्छी लिख रही है क्योंकि इसका जो है एम एमिंग डाउन अच्छा कर सकते हैं हम लोग वाव अभी यह देखिए दिख रही है ना एम 416 जैसी चलिए अब हम इन दोना का फायर टेस्ट करते हैं देखते हैं किसका डामेज ज्यादा है तो चलिए दो सबसे पहले हम इसका डामेज टेस्ट करते हैं मैंने लिया है मैं टार्गेट से 15 फीट दूर कड़ा हूँ आपको लग रहा है कि मैं करीब हूँ पर एक्च्छल में मैं इससे 15 फीट दूर कड़ा हूँ मोबाइल से रिकाट कर रहा हूँ इसलिए शायर ऐसा होगा आपको चलिए स्टाट करते हैं बॉक्स को मार रहा हूँ एक दो तीन वाव दो गुलेट्स निकले इसकी अंदर से अभी तो सवराक नहीं गिरा है तो फूल गिरा है मुझे लगता है होल गिरा है इसको जूम करके बताता हूँ यह देखिए यहाँ पर बॉक्स ओड़ा संदर चले गाया और मारते है वाव थोड़ा उपर माते हैं वाव यह देखा फिर्ट्स आपने फोल गिर गया इसमें यह देखिए आर पार हो गई है बुलेट अंदर चले गाया है वाव देखा बिलेट्स किस तरा से हिट बैक कर रही है पावर बढ़िया है इसमें यह देखिए फिर बुलेट आकर मुझे लगी वाव दैमेज उत्मा ज्यादा नहीं कर रहे है फिर यह पता नहीं क्यों देख रहे तो स्नाइपर है फिर भी डैमेज नहीं और आई जितना मैंने सुन चाथा तो ओके फ्रेंड्स जैसे की देखा आपने इसके बुलेट जो है कुछ बुलेट जो है फास्ट यानि डैमेज जादा नहीं कर रहे हैं बागी के बुलेट अच्छा डैमेज कर रहे हैं यानि आप दस गोलियां चला होगी तो साथ गोलिया अच्छा लग रहे हैं और तीन गोलिया बस फुस पुस लग रहे हैं डामेज नहीं कर रहे हैं अब हम एयर राइफल को देख लेते हैं वह कितना डामेज करती है एक तो तीन इसको यहां पर माते वाइश का डामेज मुझे बड़िया लग रहा है फ्रेंट्स थोड़ा दा जूम इन करता हूं ताकि आपको दिख जाए पर गोली देखे आर पार नहीं हो रही है जंप कर रही है अभी अभी यह दिखें फ्रेंट्स यहां आपको दिख रहा होगा लाइट होल गिर गया है के इनिवे पायर करते हैं वाव यह देखे बुलेट उसके अंदर यह टक गई है इसे कहते हैं डामेज वाव यह देखें पूरे सेंटर में लेफ्ट साइड मार रहा हो मैं इस वाले गन से वाव वाव फ्रेंट्स यह तो स्नाइपर से भी बढ़िया है वे देखें इतना सारे डामेज किया है इसे यार राइफल है यह देखें तीन बुलेट्स आपको दिखी रहे हैं बाहिए आरपार हो गए हैं नहीं डामेज बढ़िया है इस गन में पर इसका रेम जो है कम है उतना ही है डामेज नजी Dolg से बहुत बढ़ीज कर रही है रेंज को आ मैस का अब न्अमल टाएज पर मारते हैं देखने कितना एक्यूरट लगता है इन टॉश एक श्ट्रेट रखके मानने क्यों ट्राइए करता हूं मैं देखता है लगता है या नहीं ओह वह वह विस्स हो गया यह तो फिर रखके देखते हैं ओहो बहुत मुश्किल हो रहा है यहां से मेरे आई साइट से मारता हूं अब ही सही लगाए है हलक कमारते हैं ओह यह देखिए किस तरह से मिस हो गया मैं हलक कमार रहा था पर ओह यह देखें उसकी मुंडी ही निकल गई हलक की डाय में जतना ज्यादा कर रही है नजीक से यह देखिए हलक का धड़ा लगो गया सौरी अल्क है आदे हम कैप्टेन अमेरिका को मारते हैं ओह इसको मारते हैं ओह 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 गुलेट हिट बैक कर रही है यह से अब इसको मारते हैं इसके बाद भी हम स्नाइपर का भी टेस्ट करते हैं पहले वाह इसे क्या गिर रहे नीचे वाले कपको मारते हैं अभी गिर वह आई है वाह तो फ्रेंज ओवराल मुझे इसका डामेज बहुत बढ़िया लगा अब हम स्नाइपर का भी देख लेते हैं ताकि हमें मालूम हो जाए कौन बढ़िया डामेज करती है और किसका निशना अकुरेट है इसका निशाना थोड़ा सा अकुरेट नही है उपर से इसलिए थोड़े शॉट्स इसके मिस हो गया और यहां पर से भी निशाना थोड़ा सही नहीं लग रहा है अभी हम स्नाइपर का देख लेते हैं उसका कितना है कि रिट है चलिए अब मेरे हाथ में स्नाइपर है अभी मैं डाउन कर रहा हूं आयरेन मैं से अब ही सही लगा है अगरा इसाना इसका एकुरेट है इसका अब इन बॉक्स को मारते हैं अच्छा तो इसकी मैगजिन बहुत जल्दी हो जा रही है इसमें तो मैगजिन नीचे से इसलिए अपको बार-बार को रिलोड करना पड़ रहा है हर् हर छे बुलक के आदे हैं गंज है रिलोड हो जा रही है और मैगजिन बहुत कितना टाइट लग रही है है अगर नीचे वाले कपको मारते हैं अगर सबी गिर जाए ओव निस तो देना फ्रेंट्स इसका भी डामेंज इतना बुरा नहीं बढ़िया है पर इसमें अगर आप दूसरी गन के बॉल बुलिट्स दा लेंगे तो यह सीधे से फायर नहीं हो रही है इसके साथ जो बॉल बुलिट्स आते हैं वही आपको टालना पड़ेगे साथ यह राइफल लेंगे तो प्लाइट को आए जाए गा, तभी यह साई तरीके से फायर होगी और यह वाली देखिए, ए इसमें आप कोडसे भी बॉल बॉल बॉलेट्स जाल सकते हैं शिक्स एम अम के बॉल बॉलेट्स ब्लास्टिक और उसे किसे भी फायर कर सकती है और सब्सक्राइब दोनों बढ़िया है अपने रेंज में आपको कौन सी इसमें से अच्छी लगी गान कमेंट करके बताना इस वीडियो में मिलते हैं अगली वीडियो में और नाइट वाइस के साथ तब तक के लिए बाए